इस्राइल हमास युद्ध ने पूरे मिडलीस्ट को सुलगा कर रख दिया है जिसकी वज़ा से लाल सागर, बावल मंडे, अरब सागर, हिंद महा सागर और स्टेट अफ हर्मूस ये वो इलाके हैं जहां पर यमन का हूती लगातार, ड्रोन, मिसाइल और रॉकेट हमलों से अम दरसल इस पूरे समुदरी इलाके में अमेरिका और पश्चमी देशों के कई युद्ध पोत तैनात हैं, जिन पर हूती ताबर तोड हमले कर रहा है। लेकिन हूती पर लगाम कसने के लिए अमेरिका और बिटेन ने यमन के भीतर हूती के सैने ठीकानों पर कई हमले भी किये हैं, लेकिन हूती पर इन हमलों का तिल भर भी असर नहीं पड़ा है। हूती ने दावा किया है कि उसने एडन की खाड़ी, हिंद महा सागर और अरब सागर में मालवाद जहाजों पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये हैं। इन हमलों को लेकर हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडिया जर्नल याया सारी ने बयान भी दिया है। उनका कहना है कि हूती ने एडन की खाड़ी में इसराइल से जुड़े दो जहाजों पर ड्रोन और बैलेस्टिक मेसाइल से हमला किया है। हूती के मुताबिक एडन की खाड़ी और अरब सागर में MST डी आगो और MST जीना पर हमला किया गया है। इसके बाद अरब सागर में एक अन्य जहाज MST विक्टोरिया पर भी मिसाइल से दो बार हमला किया गया। पहला हमला हिन्द महसागर में और दूसरा हमला अरब सागर में किया गया में और दूसरा हिन्द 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 में और दूसरा ह माई हुटी के नेता अब्दूलमालिक अलहुती ने कहा है कि जो भी जहाज इसराइल या कब्जे वाले फिलिस्तीन तक सामान की सप्लाई लेकर जाएगा उस पर हमलाज जरूर होगा चाहे वो जहाज कहीं भी जा रहा हो अजे ले जह स्त्थिया फ़ैंन या लेकर स्त्त लाएगास य्या ल्या वाले बेंवार लिक लाएगा उचटीन वेता जाम जाएग। तरसिल सुषन से मीवान देवान तो मतलो अ क्ट Сालेफ है कर जामाजिदा बस्फिन जी जाना पढाओ पर जित्कार Communist by तो थेवान्द ना मेसे के वी जवान का तुन है भाना जेवान धिधित ना जबकि MST जीना श्री लंका से जब उती जा रहा था। जीना श्री लंका से जा रहा था। जीना श्री लंका से जा रहा था।